हम अभी आपको एक सुप्रसिद्ध जो हमारे देश के अंदर सब्जी के रूप में प्रयोग किया जाता है, ऐसे इस सब्जी के गुणों को बताने के लिए हम खड़े हैं। यह आज आपके लिए सिर्फ एक सब्जी नहीं है, यह सिर्फ भोजन का अंग नहीं है, अपितु आज के बाद यह आपके लिए एक औषधीय पौधा बन जाएगा। इस पौधे का प्यारा सा नाम है करेला। इस करेले को आप देख पा रहे हैं और मैं तो ये कहता हूँ करेला कड़ुआ ज़रूर होता है, पर यह आपके जीवन में मिठास को भरता है। आपकी वाणी, आपका व्यवहार यदि कहीं कठोर भी हो, पर वह किसी को पीड़ा देने वाला न हो, यह संदेश देता है यह करेला। ये वास्तव में सुप्रसिद्ध चीज़ है, हमारे देश में प्रत्येक व्यक्ति इसको जानता है। अतः इसके परिचय के संदर्भ में ज़्यादा हम चर्चा ना करते हुए आइए हम इसके कुछ औषधीय गुणों के विषय में चर्चा करेंगे। यह बहुत ही दिव्य गुणों से परिपूर्ण पौधा है। हम जानते हैं कि करेला कड़वा होता है, इसीलिए डायबिटीज़ में काम करता है। एक सामान्य प्रचलन है हमारे यहाँ इस तरह की अवधारणा, परंतु हम यह नहीं जानते हैं कि वह वास्तव में कितना काम करता है। तो आइए हम इसके कुछ गुणों को जानते हैं। ये करेला सिर्फ फल ही नहीं, इसकी पत्तियाँ, इसकी जो पुष्प हैं, फूल हैं, ये संपूर्ण करेला आपके लिए अत्यंत गुणकारी है। किसी को भयानक सर में दर्द हो, यह करेले के पत्तियों को पीस करके यदि आप माथे पर लगाते हैं तो इससे दूर होता है आपका सर का दर्द। सर दर्द के लिए यह बहुत ही अचूक और रामबाण औषधि है। और यह दूसरा काम करता है आपके मुंह के छाले के लिए। मुंह के छाले के लिए बहुत सारे हम उपाय करते हैं, कभी-कभी इतने भयानक और ख़तरनाक हो जाते हैं मुंह के छाले, कभी-कभी वह कैंसर में भी परिणत हो जाते हैं। आपको उन छालों से अब हताश, परेशान और घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुंह के छाले के लिए यह एक बहुत ही रामबाण औषधि है। इसके रस निकालें, रस निकाल करके या तो आप उसके अंदर जो मुल्तानी मिट्टी होती है, थोड़ी सी मुल्तानी मिट्टी मिला करके इसको पेस्ट कर लें। मुल्तानी मिट्टी यदि उस समय प्राप्त न हो तब भी कोई बात नहीं, आप इसके रस को आप रुई की फुरेरी बना करके, फहा बना करके, रस में डुबो करके उस रुई से मुंह पे जहाँ जहाँ छाले हैं वहाँ वहाँ लगाइए। मुंह के छाले में लगा करके लार को आप बाहर निकालिए, आप देखेंगे इससे मुंह के छाले एकदम आपके दूर हो जाएंगे। यदि मान लीजिए आपके पास यह करेले की पत्तियां नहीं हैं तो ये करेले का जो छिलका है, ये जो बाहर का जो भाग है, उसका रस निकाल करके भी आप इस लाभ को पा सकते हैं। हालांकि यह इसके पत्तों से थोड़ा सा कम काम करता है। दूसरी बात, करेले के जहाँ तक सब्जी की बात आती है, प्रायः हम उस करेले की सब्जी को तल करके खाते हैं।
हम कहीं इस करेले के गुण को समाप्त कर देते हैं। हमने हर चीज़ में स्वाद को ढूंढना शुरू कर दिया। जीवन में स्वाद नहीं, गुणों को भी ढूंढें, यह बहुत ज़रूरी है। जीवन में सुख चाहते हैं, जीवन में शांति चाहते हैं, समृद्धि चाहते हैं, तो मेरे पवित्र आत्माओं, जीवन में स्वाद के साथ आप गुणों का भी खोज करें, गुणों की खोज करें, गुणों का अनुसंधान करें, यह बहुत ज़रूरी है। तो करेले के अंदर भी स्वाद न ढूंढते हुए हम इसके गुणों की ओर ज़्यादा अग्रसरित हों। गुणों के लिए इस दिव्य औषधि को हम याद रखें। लोग क्या करते हैं, हमने प्रायः देखा है, हम जब जाते हैं कहीं पर भी, जब भोजन करने को होता है, कभी करेले की सब्जी हो, बाहर के छिलके को भी पूरा उतार देते हैं, अंदर के बीज को भी हटा देते हैं, और बीज का जो भाग बचता है, इतना सा मोटा भाग, उसको तल करके करेले की सब्जी बनाई जाती है। भगवान ने यह अमृत दिया था, इस अमृत को हमने कहीं जहर बना करके हम अपने अंदर, अपने उदर में उसको धारण करते हैं, भक्षण करते हैं, उसका सेवन करते हैं, उसको शायद कहीं हम अमृत को जहर बना करके अपने अंदर डालते हैं। यह ठीक नहीं है। फिर हम क्या करें? मेरी माताएं, बहनें, जो भी इस कार्यक्रम को देख और सुन रहे हैं, सबसे मेरा निवेदन है, करेला यदि पका हुआ है, बीज पके हुए हैं, तो ज़रूर इसके बीज को आप निकालें। बाहर के छिलका को कृपया आप ना उतारें। यदि आपको लगता है कि यह बहुत साफ सुथरी जगह से नहीं है, आप गर्म पानी उबाल करके गर्म पानी से अच्छी तरह से धो लें। यदि आपको लगता है कि इसके अंदर फिर भी कड़ुहाट बचेगी, उसको नमक के पानी से धो लें। बहुत ज़्यादा देर नमक के पानी में भिगो करके इसको नहीं रखना चाहिए। थोड़ी देर के लिए आप चाहे भिगो करके भी रख दें। इसके अतिरिक्त मैं निवेदन करता हूं कि कृपा करके आप इस करेले के साथ कोई भी अन्याय ना करते हुए इसकी आप सब्जी बनाएं। बहुत ज़्यादा तेल ना डालते हुए इसको सूखा भून सकते हैं। बहुत कम तेल में धीमे धीमे आंच पर इसको भूनिए। लाल सुर्ख होने के बाद में इसकी जो कड़वाहट है वो कम हो जाएगी, या थोड़ी कड़वी भी रह जाए तो क्या कहना, ये इसका तो यह सहज गुण है ना, वह कड़वाहट आपके जीवन में मधुरता को लाएगा। तो इसीलिए इसको, इसके कड़वाहटपन से आप नफरत नहीं, आप प्यार करें। तो सब्जी बनाने की विधि मैंने आपको सिखा दी कि निश्चित रूप से मैं समझता हूँ कि आगे से करेले को तल करके नहीं, करेले को भुन करके नहीं, करेले को सेक करके और इसे छिलके और बीज के साथ में आप इस करेले के सब्जी का सेवन करेंगे, जिससे विविध रोगों में यह करेला पेट को साफ करता है। कितने भी भयानक कब्ज हो, यदि मल जमा हुआ है पेट के अंदर, वो मल नहीं निकल पा रहा हो, तो आप करेले की सब्जी का सेवन करते हैं तो उसका पेट पूरा साफ होने लगता है। कितनी भी भयानक कब्जे की शिकायत हो, यह करेला अत्यंत गुणकारी है।
और जिन बच्चों को बहुत ज़्यादा कब्ज की शिकायत रहती है या पेट में बहुत अफारा है, बहुत परेशानी है, कुछ भी नहीं करना, एक चमत्कारिक प्रयोग मैं आपको बताता हूँ। सिर्फ इस करेले के इतनी सी पत्ती को तोड़ करके उसके मुंह पे रख देना, या मैं यूँ कहूँ कि निकाल करके सिर्फ एक बूंद रस करेले का, एक बूंद, मात्र एक बूंद, जो बच्चे जो अन्न नहीं ले पाते हैं अभी, उनकी जीभ पर रख दें, थोड़ा सा शहद मिला दें, आप देखेंगे पेट का अफारा, पेट की परेशानी और उनको जो इंडाइजेशन और कोई इन्फेक्शन है पेट के अंदर, इससे तुरंत लाभ हो जाएगा। यह बहुत ही गुणकारी प्रयोग है, बहुत चमत्कारिक प्रयोग है। पेट की कृमि के लिए यह बहुत निरापद प्रयोग है। आप इस करेले को और इसके कुछ पत्तियों को, पत्ते उपलब्ध है तो ठीक है, करेले को नहीं तो कच्चे को रस निकाल करके आप गटागट पी जाएं। करेले के जूस को आप स्वाद लेते हुए ना पी करके आप सीधा बिना श्वास लिए पी सकते हैं। तो उससे जो पेट के कीड़े हैं, किसी भी तरह का पेट के अंदर कीड़ा है तो वो सारा निकल जाता है। परंतु इसके एक दोष भी है, बहुत ज़्यादा नहीं सेवन करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि जो उचित मात्रा है वह लगभग 50 एम एल से 100 एम एल तक करेले का रस आप पिएं। यह एक अनुभूत मात्रा है। इससे जो बवासीर की शिकायत है, पाइल्स की शिकायत है, उसमें भी यह अत्यंत लाभकारी है। तो इससे ख़त्म होगा आपका गैस, आपकी इंडाइजेशन, कॉन्स्टिपेशन और आपकी पाइल्स की शिकायत। तो यह एक बहुत ही गुणकारी प्रयोग है। मैं एक घटना का उल्लेख करना चाहूँगा। हमारे यहाँ जब आवासीय योग शिविर होता है, श्रद्धेय स्वामी जी जब योग की क्लासेस लेते हैं तो पूरे देश के नहीं अपितु पूरी दुनिया से हमारे पास शिविरार्थी आते हैं। योग सीखने के जिज्ञासु, रोगों से मुक्त होने के जो पिपासु हैं वो लोग आते हैं। तो हम करेला, खीरा, टमाटर का जूस का सेवन रोगों के हिसाब से दूसरे काढ़े आदि शिविरों में देते हैं। तो लोग सोचते हैं कि तुम करेले का जूस खूब पी लो, जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं वो दो दो तीन तीन गिलास जूस लगभग कहीं आधा किलो तक भी पी जाते हैं लोग। तो हमने देखा किसी किसी को बहुत भयानक डिसेंट्री हो जाती है, कभी कभी तो ब्लड भी आ जाता है। और इसके अतिरिक्त मधुमेह के लिए, डायबिटीज़ के लिए, डायबिटीज़ में एक करेला, इतना बड़ा करेला हो, ये अच्छा सा साइज है, ये ये थोड़ा छोटा है, ये ठीक ठीक साइज है, इतना बड़ा करेला और एक इतना बड़ा टमाटर और एक मीडियम साइज का खीरा, खीरा, करेला और टमाटर, तीनों चीज़ को आप जूस निकाल करके वो जूस में थोड़े नीम के पत्ती, सदाबहार की पत्ती भी आप डालना चाहें उसको डालिए। और यदि आप प्रातः सायं सेवन करते हैं, कभी भी किसी भी जूस को रात को नहीं लेना चाहिए, सायंकाल तक आपको ले लेना चाहिए। ये Ayurveda का विधान है, क्योंकि यह भी बहुत ज़रूरी है। हमारे यहाँ बहुत दिव्य गुणकारी औषधियाँ तो हैं, पर इन औषधियों को किस समय पर कितनी मात्रा में लेना है यह भी हमें जानना बहुत ज़रूरी है।
तो इस करेले के जूस को आप सायंकाल को चार पाँच बजे तक आप ले सकते हैं, उसके बाद नहीं लेना चाहिए, क्योंकि उससे इसकी जो प्रकृति है ज़्यादा मात्रा में लेने पर फिर रात को किसी पित्त आदि की प्रकोपन इससे हो सकता है। तो सायंकाल को आप इसका सेवन सायंकाल तक या तो सुबह प्रातः खाली पेट सेवन करें, सर्वोत्तम है। या तो नाश्ते के तीन चार घंटे के बाद या रात्रि को भोजन से तीन चार घंटा पहले तक भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। सर्वोत्तम काल तो प्रातः खाली पेट ही है। तो इसका आप सेवन करें तो मधुमेह और मधुमेह जन्य दूसरी जो विकृतियां हैं, दूसरे जो विकार हैं, उसमें भी आपको मिलेगा इससे लाभ। यह एक बहुत ही गुणकारी, बहुत ही दिव्य प्रयोग है। इसके अतिरिक्त जिन माताओं बहनों को पीरियड की गड़बड़ी होती है, इसको ठीक करने के लिए सौंठ, पिप्पल और काली मिर्च इसको डाल करके माताएं बहनें यदि करेले के जूस को पीती हैं तो जिनको पीरियड कम होने की शिकायत है, जिनको समय पर पीरियड नहीं होता हो, मासिक धर्म अनियमित हो, अनियमित मासिक धर्म के लिए यह एक बहुत ही गुणकारी और बहुत ही दिव्य प्रयोग है। इसके अतिरिक्त जिन लोगों को किसी भी तरह से चर्म रोग है, चर्म रोगों में क्योंकि यह अत्यंत रक्त शोधक है, या तो करेले का रस या आप सिर्फ करेले के पत्तों का रस दो तीन चम्मच यदि आप नियमित रूप से सेवन करते हैं तो चर्म रोग के लिए यह अत्यंत लाभकारी है। एक्जिमा है, सिरोसिस है और आपके लीवर की प्रॉब्लम के लिए भी यह करेला आपकी लीवर की जो परेशानी है या जॉन्डिस है, S G O T, S G P T abnormal है, आपके लीवर फंक्शन ठीक नहीं है, उस स्थिति में भी यह बहुत ही गुणकारी है। बहुत ही अच्छा यह प्रयोग है। यह एक दिव्य औषधि है। निश्चित रूप से करेला, करेला सिर्फ एक सब्जी मात्र नहीं है, करेला कड़वा नहीं है। अब आप समझ गए होंगे, करेला मीठा है, हमारे जीवन के मिठास को ये भरने वाला है। जिनको खाज, खुजली, दाद है, उन लोगों को इन करेले की पत्तियां और थोड़े नीम की पत्तियां को पीस करके यदि आप उस रस से धीरे-धीरे मालिश करते हैं तो मालिश करने मात्र से भी आपकी जो खुजली है, जो चर्म रोग है, इस तरह की जो बीमारियां हैं वह ठीक हो जाती हैं। इसका एक और बहुत दिव्य गुण है, जिन माताओं बहनों को डिलीवरी के बाद में कम दूध उतरता है, दूध उतारने के लिए करेला एक चमत्कारिक प्रयोग है। शतावर हालांकि बहुत अच्छा काम करता है, पर करेले की सब्जी यदि आप कुछ दिन खिला देते हैं माताओं को, बहनों को, तो उससे भी स्तन पे दूध उतरने लगता है और उससे जो प्रसूतजन्य व्याधियां हैं डिलीवरी के बाद में, बच्चा होने के बाद में वो करेले की सब्जी का सेवन करती हैं तो उससे उनका जो अंदर जो भी शोथ होगा, इन्फेक्शन होगा, वो सब तो समाप्त होगा ही होगा, उससे जो बच्चा है वह भी हृष्ट पुष्ट होगा। इसके अतिरिक्त उससे बड़ा लाभ ही होगा, आर्थराइटिस होने की जो संभावना है वह खत्म हो जाएगी, जिससे कि जीवन उनका निरामय और सुखद बनेगा। क्योंकि देश के अंदर हमारी माताएं, लगभग मैं समझता हूं कि हर चौथी और पांचवीं माताओं बहनों में से एक को आर्थराइटिस है।
एक भयानक महामारी की तरह से अर्थराइटिस की बीमारी बढ़ती ही जा रही है। इसके लिए ज़रूरी है वो करेले की सब्जी का सेवन करें। Ayurveda के अंदर कई सारे योग हैं, उसमें भी करेला डाला जाता है। विशेष करके डायबिटीज़ के लिए हम जो बनाते हैं मधुनाशिनी, मधुनाशिनी वटी जो होती है हमारी, मधुनाशिनी के अंदर सूखा करेला भी पड़ता है। उसका हम घनसत्व निकाल करके एक्सट्रैक्ट कर करके फिर हम गोली बना कर डालते हैं, जो डायबिटीज़ के लिए बहुत ही कारगर है। इसी तरह से Ayurveda के अंदर रक्तशोधक औषधियों में, पेट को ठीक रखने वाले औषधियों में भी करेले का प्रयोग शास्त्रों में वर्णित है। और जिनको घाव है या ठीक ढंग से फोड़ा नहीं फूट पा रहा है, इस करेले की जड़ को इस करेले की जड़ को घिस करके आप सिलबट्टे पर घिस करके यदि उस जगह पर लगा देते हैं तो इससे वो फोड़ा भी पक जाएगा, निकल जाएगा। और इस करेले की पत्ते को यदि आप थोड़ा गर्म कर करके पुलटिस बांध देते हैं फोड़े पर, तो वो फोड़ा पक जाएगा और उससे पस निकल करके वह ठीक हो जाएगा। फोड़े पकाने के लिए, उस पस को निकालने के लिए, दर्द को कम करने के लिए यह भी बहुत कारगर है। जिनको पथरी की शिकायत है, पथरी में भी करेले का रस बहुत कारगर है, बहुत गुणकारी है, उसमें भी इसका आप सेवन कर सकते हैं। इससे पथरी निकलने में भी आपको मिलेगा सहयोग। एक करेला अनेक गुण, विविध गुण, विविध तरह से वह बहुत ही लाभकारी पौधा है। इसी तरह से कान के दर्द के लिए अत्यंत गुणकारी है। जिनको कान में दर्द हो, इसके पत्तों का रस निकाल करके ये चार चार बूंद यदि कान में डाल दें तो कर्ण पीड़ा में तुरंत आपको मिलेगा लाभ। और इन करेले को, इस कच्चे करेले को आप जैसे बैगन का भरता बनाते हैं, इसी तरह से आग में भून करके उसको क्रश कर करके रुई में लपेट करके यदि घुटने पर बांधते हैं, जहाँ सूजन है, जहाँ शोथ है, जहाँ दर्द है, वहाँ बांधते हैं तो आपको मिलेगी मुक्ति दर्द से, तुरंत आपको राहत मिलेगा। कितना गुणकारी है यह, कितना दिव्य है। अर्थराइटिस से बचाएगा आपको करेला, डायबिटीज़ से बचाएगा आपको करेला, किडनी की प्रॉब्लम से बचाएगा आपको करेला, प्रमेह और प्रदर्श को दूर करेगा आपको करेला। यह करेला नहीं, यह वास्तव में एक अमृत फल है, यह अमृत है। तो आइए हम जीवन के अंदर, चाहे वह देखने में देखो कांटेदार है और खाने में कड़वा है, पर गुणों में एकदम कुसुम से भी, एक पुष्प से भी गुणकारी है यह, यह अत्यंत लाभकारी है यह। तो आइए हम इस करेले के सेवन को औषधि के रूप में करते हुए अपने जीवन को निरामय करें, एक आनंदमय करें और देश के अंदर जो बढ़ती हुई व्याधियां हैं, बीमारियां हैं, अब हम इन व्याधियों और बीमारियों को ठीक करने के लिए दवाइयों की नहीं, हम इन जड़ी बूटियों को औषधि के रूप में, इन साग सब्जियों को हम औषधि के रूप में सेवन करके हम बीमारी से मुक्त होंगे और पूरे देश को रोग मुक्त करने में, इस महाअभियान में, इस युद्ध में हम स्वयं योद्धा बन करके औरों को भी सम्मिलित करेंगे।